नमस्कार, Chanakya IAS Academy के संपादकीय विश्लेषण में आपका स्वागत है। शुरुआत करते हैं संपादकीय से संबंधित इस वीडियो की। ये रहा आज का पहला संपादकीय, जिसका शीर्षक है सू की अगेन। इस संपादकीय को लिया गया है द हिंदू न्यूज़पेपर से और यह संपादकीय जीएस पेपर टू में शामिल विषय भारत एवं इसके पड़ोसी संबंध के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। देखते हैं संपादकीय को विस्तार के साथ। इस संपादकीय का आधार है म्यांमार चुनाव। म्यांमार में संसदीय प्रणाली है और संसदीय प्रणाली के अंतर्गत यहां पर द्विसदनात्मक व्यवस्था है। यह द्विसदनात्मक व्यवस्था अस्तित्व में आया 2008 ईस्वी में, जब म्यांमार में राष्ट्रीय संविधान की घोषणा की गई। म्यांमार के संसद का नाम है पिदांगासु टाओ और यहां पर भी दो सदन है, उच्च सदन और निम्न सदन। म्यांमार की संसद का जो उच्च सदन है उसका नाम है एमियोथा टाओ और जो निम्न सदन है उसका नाम है पिथुलू टाओ। उच्च सदन में सीटों की कुल संख्या है 224, जबकि निम्न सदन में सीटों की कुल संख्या 440 है। संसद में जितनी भी सीटें हैं तो कुल सीट का 25% जो है उस पर सैन्य सदस्य मनोनीत होते हैं, जबकि 75% जो सीट है उस पर सदस्यों का निर्वाचन होता है। और वर्तमान में जो चुनाव हुआ है वह चुनाव हुआ है 476 सीट पर, जिसमें 346 सीटें प्राप्त की है नेशनल लीग फॉर डेमोक्रेसी। यह पार्टी है आंग सान सूची की, और 25 सीट प्राप्त किया है किसने? Union Solidarity and Development Party ने। यह आर्मी बैक्ड पार्टी है। म्यांमार में सरकार बनाने के लिए जो आवश्यक सीटों की संख्या है वह है 322 सीट। तो इसके अनुसार आंग सान सू की की party National League for Democracy सरकार बनाने की स्थिति में आ चुकी है। चुनाव के परिणाम से यह बात स्पष्ट है कि म्यांमार की जनता ने फिर से भरोसा दिखाया है आंग सान सू की पर, और म्यांमार की जनता यह चाहती है कि आंग सान सू की ही सैन्य शासन के एक बेहतर विकल्प के रूप में मौजूद रहें। अगर हम म्यांमार की बात करें तो म्यांमार 1948 ईस्वी में ब्रिटिश शासन से स्वतंत्र हुआ और 1948 ईस्वी में जो म्यांमार स्वतंत्र हुआ वह एक लोकतांत्रिक देश था, बर्मीज इंडिपेंडेंस आर्मी के अंतर्गत। परंतु उन्नीस सौ बासठ ईस्वी से म्यांमार में सैन्य शासन की शुरुआत हुई। उन्नीस सौ बासठ से 2011 ईस्वी तक बर्मा सोशलिस्ट प्रोग्राम पार्टी के अंतर्गत सैन्य तानाशाही म्यांमार में मौजूद रही। 2008 ईस्वी में म्यांमार में नेशनल कॉन्स्टिट्यूशन की घोषणा की गई और उसी नेशनल कॉन्स्टिट्यूशन के अंतर्गत 2010 ईस्वी में म्यांमार में आम चुनाव हुए और इस आम चुनाव के पश्चात जो सैन्य जुंटा है उसको विघटित कर दिया गया और निर्वाचित प्रतिनिधियों की सरकार का गठन किया गया। परंतु 2010 के चुनाव के पश्चात जिस निर्वाचित प्रतिनिधियों की सरकार का गठन किया गया था वह मुख्य रूप से जो आर्मी बैक्ड पार्टी है, Union Solidarity and Development Party, तो उसी के नेतृत्व में सरकार का गठन हुआ था। मतलब ये कि यह जो लोकतंत्र का स्वरूप था वह महज एक दिखावा था। परंतु 2015 ईस्वी में वास्तविक चुनाव संपन्न हुआ और आंग सान सू की की एनएलडी सत्ता में आई, परंतु जो सूकी हैं उनको राष्ट्रपति नहीं बनाया गया और एक अलग से पद का निर्माण किया गया जिसका नाम दिया गया स्टेट काउंसलर, जो कि प्रधानमंत्री के जैसा है। अब उस समय लोगों को यह आशा थी कि आंग सान सूकी के नेतृत्व में म्यांमार एक पूर्ण लोकतांत्रिक राष्ट्र बनेगा और इस पूर्ण लोकतांत्रिक राष्ट्र को बनाने में आंग सान सूकी किसी प्रकार की कोई कोर कसर नहीं छोड़ेंगी। अगर हम आंग सान सूकी की बात करें तो आंग सान सूकी आधुनिक म्यांमार के पिता आंग सान की उनकी पुत्री हैं। वर्ष 1990 में जब जुंटा ने आम चुनाव की घोषणा की थी तब आंग सान सूकी की एनएलडी ने ज्यादा सीट पर जीत दर्ज की थी और सरकार के गठन करने की स्थिति में इनकी पार्टी थी, परंतु जुंटा ने आंग सान सूकी को जेल भेज दिया। आंग सान सूकी म्यांमार में लोकतांत्रिक सरकार की स्थापना के लिए वर्षों से प्रयासरत थी और उनके उसी प्रयास को देखते हुए 1991 में उन्हें नोबेल शांति पुरस्कार दिया गया। अंतर्राष्ट्रीय दबाव के बाद 2012 ईस्वी में म्यांमार की सैन्य शासन ने आंग सान सूकी को रिहा किया। 2015 ईस्वी में जो चुनाव हुए तो उस चुनाव में आंग सान सूकी ने दो वादे किए थे। पहला कि म्यांमार में पूर्ण लोकतंत्र की बहाली की जाएगी और दूसरा कि सीमा पर जो विद्रोही नस्लीय अल्पसंख्यक ने म्यांमार सरकार के विरुद्ध जो युद्ध छेड़ा है उनके साथ शांति समझौता किया जाएगा। परंतु हुआ ठीक उसके उलट। हुआ ये कि आंग सान सूकी सैन्य प्रमुखों के साथ शांति के प्रयास करती दिखी। इतना ही नहीं, राखिन राज्य में जो सैन्य कार्रवाई की गई और उस सैन्य कार्रवाई का परिणाम जो निकला था कि 8 लाख रोहिंग्या मुसलमान बेघर हुए थे, तो उनके बचाव की मुद्रा में भी आंग सान सूकी देखी गई। और ये जो 2020 में चुनाव हुए हैं, कई लाख रोहिंग्याओं को मतदान के लिए अयोग्य ठहरा दिया गया। 8 लाख रोहिंग्या जो कि बांग्लादेश के कॉक्स बाजार में शरणार्थी के रूप में रहने को विवश हैं, उन्होंने चुनाव में भाग नहीं लिया और उनके वापस आने की भी संभावना नहीं है, जिसका कारण यहां पर यह है कि म्यांमार सरकार इन्हें देशज अल्पसंख्यक के अंतर्गत नहीं रखती है। रोहिंग्या पर सूकी की यह जो प्रतिक्रिया दिखी, उसकी प्रतिक्रिया को देखते हुए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उनकी छवि को नुकसान पहुंचा है। अब इस चुनाव में जीत मिलने के पश्चात सूकी के समक्ष मुख्य चुनौती यह है कि 2008 ईस्वी में जिस राष्ट्रीय संविधान को स्वीकार किया गया था, उस राष्ट्रीय संविधान के कुछ प्रावधानों में सुधार करे। वह इसलिए क्योंकि 2008 ईस्वी के राष्ट्रीय संविधान के द्वारा सेना ने अपनी स्थिति काफी मजबूत कर ली है, न केवल सरकार के भीतर बल्कि राष्ट्रीय राजनीति में भी, क्योंकि सेना रक्षा मंत्रालय सहित अन्य मंत्रालयों पर नियंत्रण रखता है। इतना ही नहीं, सेना विद्रोही नस्लीय अल्पसंख्यकों के विरुद्ध अभियान को भी जारी रखने में सक्षम है और उसे यह शक्ति मिलती है राष्ट्रीय संविधान के द्वारा। अब ये जो चुनाव हो रहे हैं म्यांमार में, तो इस चुनाव के बावजूद भी लोक प्रतिनिधियों और शक्तिशाली सैन्य संस्था के मध्य सत्ता संघर्ष एक वास्तविकता है। तो सत्ता की इस दूसरी पारी में सूकी के समक्ष यह चुनौती है कि उसे न केवल पूर्ण लोकतंत्र की स्थापना करनी है, बल्कि विद्रोही नस्लीय अल्पसंख्यकों के साथ शांति समझौता भी करना है। अब अगर आंग सान सूकी की जीत के मायने भारत के लिए क्या होंगे, अगर हम इसकी समीक्षा करें तो भारत के लिए काफी सकारात्मक होगा। वहीं विदेशी मामलों के विशेषज्ञों का यह कहना है कि रोहिंग्या नरसंहार के मामले में वैश्विक अपमान मिलने की स्थिति में सूकी का झुकाव चीन की तरफ बढ़ सकता है, परंतु यह एक संभावना है। अगर हम भारत और आंग सान सूकी के पूर्ववर्ती रिश्तों को देखें तो उस आधार पर हम यह कह सकते हैं कि भारत और म्यांमार के रिश्ते जैसे पहले थे वैसे आगे भी जारी रहेंगे। तो इस प्रकार इस संपादकीय के माध्यम से हमने म्यांमार में जो हालिया चुनाव हुआ है, जिसमें आंग सान सूकी को बहुमत की प्राप्ति हुई है और उनके नेतृत्व में जिस अगली सरकार का गठन होने वाला है उसके समक्ष किस प्रकार की चुनौतियां प्रस्तुत होंगी, उस पर हमने चर्चा की। बढ़ते हैं अपने दूसरे संपादकीय की ओर, जिसका शीर्षक है फर्टाइल अपॉर्चुनिटी। इस संपादकीय को लिया गया है इंडियन एक्सप्रेस से और यह संपादकीय जीएस पेपर थर्ड में शामिल विषय प्रत्यक्ष एवं अप्रत्यक्ष कृषि सहायता के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। इस संपादकीय का आधार है आत्मनिर्भर भारत 3.0 पैकेज के अंतर्गत उर्वरक सब्सिडी घोषणा। अब हमें यह पता है कि आत्मनिर्भर भारत 3.0 पैकेज के अंतर्गत 12 घोषणाएं की गई और इन 12 घोषणाओं में से एक घोषणा उर्वरक सब्सिडी से भी संबंधित है, जिसके अंतर्गत चालू वित्त वर्ष मतलब 2020-21 में उर्वरक सब्सिडी से संबंधित पैंसठ हजार करोड़ रुपए की अतिरिक्त राशि के आवंटन की घोषणा की गई। और यह जो पैंसठ हजार करोड़ रुपए की अतिरिक्त राशि के आवंटन की घोषणा की गई, यह बजटीय आवंटन जो 2020-21 के बजट से संबंधित है, जो कितना है इकहत्तर हजार तीन सौ नौ करोड़ रुपए, उसके अतिरिक्त है।
तो इस घोषणा के द्वारा वर्तमान केंद्र सरकार ने यह सुनिश्चित किया है क्या कि चालू वित्त वर्ष के लिए आवश्यक जो अस्सी हजार से पचासी हजार करोड़ रुपए की सब्सिडी की आवश्यकता थी उसको पूरा किया गया। वहीं यह भी सुनिश्चित किया गया कि अड़तालीस हजार करोड़ रुपए के जो पिछली सब्सिडी की राशि थी जो कंपनी को देना था उसका भी भुगतान कर दिया गया है। अब यहां पर यह महत्वपूर्ण है कि औद्योगिक क्षेत्रों के लिए अगर इस प्रकार से सभी बकायों का भुगतान हो जाता है तो फिर इससे प्रोडक्शन लिंक्ड इनिशिएटिव को प्रोत्साहन मिलेगा। वह इसलिए क्योंकि हमें यह पता है कि हाल ही में दस क्षेत्रों के लिए सरकार ने प्रोडक्शन लिंक्ड इनिशिएटिव की घोषणा की है, जिसका उद्देश्य है घरेलू विनिर्माण उद्योग को प्रोत्साहन प्रदान करना। अब वर्तमान में अगर हम उर्वरक कंपनियों की बात करें, उर्वरक की बिक्री करनी पड़ती है वह आयातित मूल्य या उर्वरक के उत्पाद मूल्य से कम मूल्य पर उनको उर्वरक को बेचना पड़ता है। अब इसे उदाहरण के रूप में समझते हैं कि मान लीजिए कि एक उर्वरक कंपनी के आयातित उर्वरक या उर्वरक का जो उत्पाद मूल्य है वह है सौ रुपए और उसी उर्वरक कंपनी को उस उत्पाद को किसान को बेचना पड़ता है पचास रुपए में। तो मतलब यहां पर यह है कि सब्सिडी मूल्य कितना हुआ, वह हुआ पचास रुपए का, मतलब किसान को पचास रुपए की सब्सिडी दी गई। अब यह जो मूल्य का अंतर है पचास रुपए का, इसे उर्वरक कंपनी को कौन देता है? तो यह देती है सरकार। तो अब यहां पर यह कहना है कि अगर उर्वरक कंपनी को जो सब्सिडी मूल्य है उसका भुगतान पूरा और समय पर हो जाए तो यह बड़ा महत्वपूर्ण है। अगर ऐसा नहीं होता है तो फिर अन्य निवेशकों के मन में निवेश करने की इच्छा नहीं होती है, मतलब ये इससे निवेश करने की जो प्रवृत्ति है उसमें गिरावट होती है। उर्वरक के संदर्भ में वर्तमान केंद्र सरकार की अगर हम नीतियों पर गौर करें, जिसका उद्देश्य उर्वरक सब्सिडी की पहुंच को उचित लाभार्थियों तक बनाए रखना है, तो जरा महत्वपूर्ण कार्य देखें कि कौन-कौन से कार्य किए गए हैं। पहला तो ये कि अब जो यूरिया का निर्माण किया जाता है वह नीम लेपित होता है। इसका लाभ यहां पर यह है कि नीम लेपित यूरिया का प्रयोग गैर कृषि क्षेत्र में अब करना आसान नहीं है। वहीं बापू तकनीक का इस्तेमाल किया जाता है, तो ये जो बायो ऑथेंटिकेशन होता है उसका लाभ यहां पर यह होता है कि जो सही लाभार्थी हैं उन्हीं लाभार्थी तक यूरिया की पहुंच होती है और उसके साथ ही साथ कि जो यूरिया की खरीद है उसको क्या निश्चित कर दी गई, मतलब उस पर कैप लगा दिया गया है। अब एक नजर डालते हैं न्यूट्रिएंट बेस्ड सब्सिडी पर। उर्वरक एवं रसायन मंत्रालय के द्वारा 2010 ईस्वी में इसे लागू किया गया। इसके अंतर्गत सब्सिडी का प्रावधान यह है कि इसमें सब्सिडी की एक निश्चित राशि वार्षिक आधार पर तय की जाती है।
और इसमें जो सब्सिडी की निश्चित राशि तय की जाती है उसका आधार है उर्वरक में मौजूद पोषक तत्व। कौन कौन से पोषक तत्व? Nitrogen, phosphorus, potash, sulphur, zinc और बोरान। परंतु न्यूट्रिएंट बेस्ड सब्सिडी यह असफल रहा। उसका कारण क्या है? उसका कारण है इस न्यूट्रिएंट बेस्ड सब्सिडी से यूरिया का बाहर होना, क्योंकि अभी भी यूरिया के एमआरपी या मैक्सिमम रिटेल प्राइस वह सरकार तय करती है। तो इसका परिणाम क्या हुआ है कि अप्रैल 2010 से बाजार आधारित उर्वरक, मतलब ये कि वैसे उर्वरक जो न्यूट्रिएंट बेस्ड सब्सिडी का भाग है, तो उनके मूल्य में 150 से 300% तक की वृद्धि हुई है, जबकि यूरिया के मूल्य में मात्र 11% की वृद्धि हुई है। तो हुआ यह कि किसान यूरिया का कम मूल्य रहने के कारण उसका अत्यधिक प्रयोग करने लगे, जिससे मृदा में जो पोषण तत्व है उसमें असंतुलन की स्थिति पैदा हो गई है। अब सरकार के लिए यह आवश्यक है या सरकार प्रमुखता दे इस बात को कि यूरिया को एनबीएस के अंतर्गत लाए। तो इसका अर्थ यहां पर यह है कि यूरिया का जो एमआरपी है वह 5360 रुपए से बढ़कर कितना हो सकता है? 9000 रुपए प्रति टन। वहीं जो गैर यूरिया उर्वरक है उसके एमआरपी को क्या करे, कम करे, ताकि गैर यूरिया उर्वरक का उपभोग बढ़े। और भविष्य में यह प्रावधान किया जाए कि जो उर्वरक सब्सिडी दी जाती है वह सभी उर्वरकों पर मिले और यह सब्सिडी प्रति एकड़ भूमि पर आधारित हो। अब यहां पर आवश्यकता इस बात की है कि रासायनिक उर्वरक और जैविक उर्वरक इन दोनों के बीच संतुलन स्थापित किया जाए और जो सब्सिडी की व्यवस्था है उसमें पारदर्शिता हो और यह जो सब्सिडी की व्यवस्था हो यह दीर्घकालिक ना हो बल्कि यह एक अल्पकालिक व्यवस्था हो। इस प्रकार इस संपादकीय के माध्यम से हमने इस बात पर चर्चा की कि यूरिया का प्रयोग कैसे संतुलित रूप में किया जाए। अब हम बढ़ते हैं अपने तीसरे और अंतिम संपादकीय की ओर, जिसका शीर्षक है प्रमोट कंपटीशन। इस संपादकीय को लिया गया है बिजनेस स्टैंडर्ड से और यह संपादकीय जीएस पेपर थर्ड में शामिल विषय भारतीय अर्थव्यवस्था तथा योजना के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। देखते हैं इस संपादकीय को विस्तार के साथ, जिसका आधार है यूपीआई यानी यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस, लेन देन की ऊपरी सीमा का निर्धारण। मामला यह है कि National Payments Corporation of India या एनपीसीआई या भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम ने यह घोषणा की है कि थर्ड पार्टी ऐप प्रोवाइडर जो यूपीआई का लेन देन करते हैं, तो अब उनके यूपीआई के लेन देन की जो मात्रा है वह 30% से ज्यादा नहीं होगी।
और यह जो नई घोषणा है वह लागू हो गई जनवरी 2021 से। अब यहां पर यह है कि इस 30% की गणना कैसे की जाएगी। पूर्व के तीन महीने में जो लेन देन हुआ है, तो जितनी भी लेन देन हुई है वही कहलाएगी कुल मात्रा। मतलब ये कि पिछले तीन महीने में जो यूपीआई के अंतर्गत लेन देन की गई है हर एक कंपनी के द्वारा, तो वही उनकी कुल मात्रा का आधार होगा और उसी आधार पर थर्ड पार्टी ऐप की हिस्सेदारी वह यूपीआई लेन देन में 30% से ज्यादा नहीं होगी। और यह जो नया नियम है या जो नई घोषणा है जो जनवरी 2021 से लागू होना है, तो इसका पालन करना है चरणबद्ध तरीके से दो साल की अवधि में। अब एनपीसीआईए के अनुसार यूपीआई के लेन देन के आकार की हम बात करें तो यह दो अरब से ज्यादा है, जिसमें गूगल पे और फोन पे का हिस्सा 40% है। एनपीसीआईए का जो यह आदेश है उसे लोग वित्त मंत्री के कथन से जोड़कर देख रहे हैं। और वह कथन क्या है? वह कथन यह है कि वित्त मंत्री वार्षिक इंडियन बैंक एसोसिएशन की जो जनरल मीटिंग थी उसमें उन्होंने यह बात कही थी कि बैंकों को अब केवल रुपए कार्ड को ही बढ़ावा देना है। उनका यह भी कहना था कि रुपए कार्ड की अब वैश्विक स्तर पर उपस्थिति हो चुकी है, इसलिए रुपए कार्ड को और प्रोत्साहन प्रदान करना है। अब अगर हम मिलाकर इन सारी बातों की समीक्षा करें तो पहली बात तो यहां पर यह है कि एनपीसीआई ने अपनी सीमा का अतिक्रमण किया है। वह क्यों? वह इसलिए क्योंकि देश में प्रतिस्पर्धा संबंधी जो भी मुद्दे हैं वह भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग के क्षेत्राधिकार में आता है। अब यहां पर कि एनपीसीआई ने जो यह नई घोषणा की है वह ग्राहकों के समक्ष चयन की समस्या लेकर आएगी और वहीं ग्राहकों पर दूसरे ऐसे यूपीआई जिसका इस्तेमाल वह नहीं करना चाहता है उस यूपीआई को स्वीकार करने का उस पर दबाव बढ़ेगा। परिणाम यह होगा कि नॉन डिजिटल पेमेंट में वृद्धि हो सकती है, जो डिजिटलाइजेशन की दिशा में एक गतिरोध होगा। अगर ग्राहक के समक्ष सीमित विकल्प होंगे तो फिर वित्तीय समावेशन की प्रक्रिया भी बाधित होगी। भारत में डिजिटल भुगतान अभी शुरुआती अवस्था में है और इस समय अगर सरकारी हस्तक्षेप होता है तो यह न केवल डिजिटल भुगतान के बाजार आकार में जो भी वृद्धि हो रही है, बल्कि डिजिटल भुगतान के संदर्भ में जो नवाचार, नवोन्मेष या इनोवेशन हो रहा है उसको भी यह हतोत्साहित करेगा। वहीं यह बात कहना कि रुपए कार्ड की एक वैश्विक पहुंच हो चुकी है, यह आकलन सही नहीं है और रुपए कार्ड को इस प्रकार का अनुचित प्रोत्साहन देना कहीं ना कहीं वीजा और मास्टर कार्ड, ये जो वैश्विक कंपनियां हैं, इनको नकारात्मक रूप से प्रतिस्पर्धा देना है। यह बात इसलिए कही जा रही है क्योंकि आत्मनिर्भर भारत कार्यक्रम को लेकर जो कुछ विश्लेषक यह कहते हैं कि यह आयात प्रतिस्थापन की नीति है, वही नीति जिसका पालन भारत उन्नीस सौ इक्यानवे से पहले करता था। तो आवश्यकता इस बात की है कि सरकार खुली एवं नियामकी प्रतिस्पर्धा का वातावरण तैयार करे, ना कि सरकार एक ऐसे प्रतिस्पर्धी वातावरण का निर्माण करे जो निवेशकों के मन में निवेश करने की इच्छा को समाप्त करता हो। देखते हैं आज का प्रश्न। प्रश्न है कि सतत कृषि के लिए यह आवश्यक है कि पोषण आधारित उर्वरक सब्सिडी की समीक्षा की जाए। कथन की समीक्षा करें। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.